In this question, if A1, A2, A3 up to and so on is an AP such that A1 plus A5 plus A10 plus A15 plus A20 plus A24 is equals to 300, then the sum of A1 plus A2 plus A3 up to A24। यानी कि अपने पास A1, A2, A3 एक AP दी हुई है और उसने आपको एक सम दिया हुआ है A1, A5 up to A24 is 300 और फिर उसने बोला है कि स्टार्टिंग के ये जो 24 टर्म्स हैं इनका सम कितना आएगा। ओके, चलिए भाई बात करते हैं। तो अपने पास एक एपी है, इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं। अपने पास एपी है A one, A two, A three, A four, A five and so on up to, यहाँ पे मैं ए ट्वेंटी फोर तक ही ले लेता हूँ लास्ट, क्लियर। फिर उसने बोला है कि A one plus A five plus A ten plus A fifteen plus A twenty plus A twenty four is equal to three hundred है बच्चों, क्लियर। ये 300 दिया हुआ है। अब यार एक बात बताओ मुझे कि अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि 24 टर्म्स है मेरे पास ए वन से लेके ए ट्वेंटी फोर, तो उसमें जो पहला वाला टर्म और आखिरी वाला टर्म होगा यानी कि ए वन और ए ट्वेंटी फोर, उन दोनों का जो सम आएगा वो क्या होगा, उतना ही सम ए फाइव और ए ट्वेंटी का आएगा। भाई ए वन और ए ट्वेंटी फोर का जो भी सम आ रहा है वही आपका ए फाइव और ए ट्वेंटी का भी आएगा। होता क्या है एपी के अंदर, the sum of terms which are equidistance, ध्यान से सुनिएगा, the sum of terms which are equidistance from the beginning and end are equal to the is equal to the sum of the first term and last term. यानी कि अगर आप इक्विडिस्टेंस पे कोई भी टर्म लेते हो, स्टार्टिंग से पांचवा टर्म लिया आपने और एंड से पांचवा टर्म लिया, इन दोनों का जो भी सम आएगा वो पहले और आखिरी के सम के बराबर होगा। अगर स्टार्टिंग से आपने 10th वाला लिया और एंड से आपने 10th यानी कि 15 लिया, तो इन दोनों का सम पहले और आखिरी के बराबर आएगा, क्लियर। तो यहाँ से अपने को एक बात समझ में आ गई कि ए वन और ए ट्वेंटी फोर का सम अगर एक्स है अपने पास, तो ए फाइव और ए ट्वेंटी भी एक्स होगा और ए टेन और ए फिफ्टीन भी एक्स होगा, क्लियर। तो आप इस तरीके से लिख सकते हो यहाँ पे कि सर ये तो अपने पास इस तरीके से हो गया कि A one plus A twenty four is equals to A five plus A twenty is equals to A ten plus A fifteen is equals to X, clear. अब ये कितना हो गया, ये तो थ्री एक्स हो गया, फिर three x is equals to कितना, three hundred, then x is equals to कितना आ गया बच्चों, 100 आ गया। यानी कि एक्स कितना लिया है हम लोगों ने, एक्स क्या बोला था हम लोगों ने, एक्स बोला था A one plus A twenty four बोल सकता हूँ क्या मैं, A one plus A twenty four बोल सकता हूँ क्या थोड़ी देर के लिए। तो ये हो गया भाई अपने पास A one plus A twenty four is equals to hundred आ जाएगा भाई, क्लियर। अब उसने बोला कि सम ऑफ 24 टर्म्स बता दो कितना आएगा, तो ये आएगा twenty four by two A one plus A twenty four, first term plus last term, और ये कितना हो जाएगा twenty four upon two into hundred हो जाएगा ये तो, और ये इससे 12 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, तो 12 इंटू हंड्रेड और ये कितना आ जाएगा अपने पास one two double zero, clear, one two double zero, तो one two double zero is the right answer. बात आ गई समझ में। तो इसके अंदर मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो मेन चीज़ थी वो क्या थी, ध्यान से सुनिएगा।
The sum of terms which are equidistance from the beginning and from the end is equal to the sum of the first term and the last term. अगर स्टार्टिंग से आप कोई भी टर्म लेते हो, जैसे पांचवा, और एंड से अगर आप पांचवा टर्म लेते हो, दोनों का सम जो है वो पहले और आखिरी के बराबर आएगा। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप करके देख लो खुद से।